हेलो दोस्तों, मैं महेंद्र आपका मैथ्स गुरु आज बताने वाला हूं cuet 2024 के टाइम टेबल का Secret. अगर इस टाइम टेबल के Secret जो आपको मिलने वाला है फॉलो कर लेते हैं बच्चों तो आपकी बहुत आसान होने वाली है जर्नी। बहुत ही प्यारे तरीके से आप अपनी पूरी तैयारी कर पाओगे, रिवाइज कर पाओगे। और चाहे आप किसी भी डोमेन को बिलोंग करते हो, यानी कि आप चाहे आर्ट्स के हो, चाहे आप साइंस के हो, चाहे आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हो, आप किसी भी बैकग्राउंड के हो, इस टाइम टेबल को फॉलो करके आप सारी की सारी चीज़ों को बहुत ही आसानी से हैंडल कर सकते हो, केयर कर सकते हो। और हैंडल विद केयर कर अगर आप कर लेते हो तो बड़े ही प्यार से आप सारी की सारी चीज़ें अरेंज कर पाओगे। अब ये टाइम टेबल Secret क्या है, तो चलो एक एक करके देख लेते हैं कि आखिर ये टाइम टेबल Secret है क्या। तो सबसे पहले आपके सामने आ जाता है बच्चों कि ये टाइम टेबल कब से कब तक का होने वाला है। तो ये होने वाला है आपका नवंबर 2023 से लेकर मई 2024, यानी कि जब से आपके एग्जाम चालू होंगे। तो मान के चलता हूं कि बच्चों आपने ये 20 एक तारीख से आपने स्टार्ट किया और लगभग ये जो आपका रहेगा ये आपका 10-15 मई तक रहेगा, क्योंकि 15 मई से आपके लगभग एग्जाम चालू होने वाले हैं। तो लगभग 6 महीने हैं हमारे पास इसको फॉलो करने के लिए। अब इन 6 महीने का जो आपके पास सिनेरियो है, ठीक है, इन 6 महीनों को आपको कुछ इस पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। अब ये पार्ट्स क्या हैं बच्चों, चलो देख लेते हैं, है ना। इनको हमने 4 पार्ट में डिवाइड किया है। पहला ये है कि आपको अपना एक सिलेबस कवर करना है पूरा का पूरा। तो जो जो डोमेन के आप टेस्ट देने वाले हैं, जैसे लैंग्वेज देने वाले हैं, डोमेन्स के 3 अगर आप टेस्ट देने वाले हैं या जीटी का टेस्ट देने वाले हैं, अभी इन सब का जो टाइम टेबल जो आपके पास सिलेबस है वो बच्चों किस तरह से आप निकालोगे, कहाँ से निकालोगे, इसके लिए ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बना दी हैं, आप उनको ज़रूर से देखिएगा। लेकिन अगर वो वीडियो अगर आप तक नहीं पहुंची है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके लिख सकते हैं कि सर प्लीज़ सिलेबस के ऊपर एक वीडियो बना दीजिए, ठीक है ना। चलो, तो इनका सिलेबस आपको कवर करना है बच्चों, किस तरह से कवर करेंगे उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। फिर आपको ये जो सिलेबस आपने पूरा का पूरा जो आपने कवर कर लिया, कवर करने का मतलब आपने पढ़ लिया, अब इसको रिवाइज भी तो करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आपने रिवीजन नहीं किया तब तक तो आपकी बात बनेगी ही नहीं, दिमाग में बैठेंगी ही नहीं चीज़ें। तो रिवाइज भी करना है हमें। रिवाइज करने के बाद हमें इसको प्रैक्टिस करना है बच्चों, क्योंकि यहाँ तो हमने कॉन्सेप्ट पढ़े, फॉर्मूला पढ़ा, हमने यहाँ पे चीज़ों के बारे में सिर्फ जाना है। अब जब तक आप उसको एमसीक्यू टाइप में प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको चीज़ें समझ नहीं आएंगी कि पेपर पूछ कैसे रहा है यहाँ पर, ठीक है ना। और फिर लास्ट में आपको देना है मॉक टेस्ट देने हैं बच्चों। मॉक टेस्ट इसीलिए देने हैं ताकि आपको पता चल सके कि एग्जाम में बैठ के क्वेश्चन जो धड़ाधड़ धड़ाधड़ हर चैप्टर से पूछे जाते हैं एक साथ, है ना, तो वो किस तरह से हैंडल करने हैं। तो वो कैपेसिटी, वो कैपेबिलिटी आपके अंदर आएगी जब आप मॉक टेस्ट देंगे। तो ये छह महीने के अंदर हमें ये सब कुछ कवर करना है। कैसे करेंगे, चलो एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम सिलेबस कवर कैसे करेंगे उसके बारे में चर्चा करते हैं। सिलेबस कवर करने की बात करूं तो नवंबर 2023 से फेब 2024 तक की अगर मान के चलता हूं, लगभग तीन महीने में आपको सिलेबस को खत्म करना है बच्चों।
ठीक है। अब ये सिलेबस खत्म कैसे होगा, तो इन सिलेबस खत्म करने के लिए आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ही पढ़ना है, ठीक है। तो जो जो आपके इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उनके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़िए। उसके लिए आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस कर सकते हो, देख सकते हो कि किस किस चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चन आए हैं और किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये आप कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप किसी भी जो आपके फेवरेट फैकल्टीज हैं उनसे आप इसकी डिमांड कर सकते हो कि सर आप इसके बारे में बताइए कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, हम इसके अंदर हम क्या क्या पढ़ सकते हैं, तो ये आप उनके साथ डिमांड कर सकते हो या फिर आप खुद भी एनालिसिस कर सकते हो पीवाईक्यूज के थ्रू। इसके बाद बात करते हैं बच्चों वीकली प्लान। तो आपको ध्यान रखना है कि जो आप अपना टाइम टेबल बनाओगे वो वीकली होना चाहिए, ठीक है। वीकली टाइम टेबल बनाना है आपको, हर संडे बनाओगे, मंडे से लेके अगले संडे तक का टाइम टेबल। अब ये जो टाइम टेबल वीकली होगा ये एक्चुअली में मंडे टू फ्राइडे का ही बनेगा, यानी कि जो भी आप टाइम टेबल बनाने वाले हो वो पाँच दिन का टाइम टेबल ही होना चाहिए हफ्ते में, ठीक है। पाँच दिन का टाइम टेबल बनाओगे और ऐसा बनाओगे जो फॉलो कर सकते हो। अनरियलिस्टिक यानी कि काल्पनिक नहीं बनाना कि सुबह बारह बजे से लेकर रात के बारह बजे तक पढ़ता ही रहूंगा, कुछ नहीं करूंगा, और ऐसा टाइम टेबल नहीं होना चाहिए आपका। टाइम टेबल होना चाहिए कि मुझे आज इसके दो चैप्टर निपटाने हैं, इसका आज एक चैप्टर निपटाना है, इसका आज आधा चैप्टर निपटाना है। चैप्टर की जो ईजीनेस और टफनेस होती है, ईजी है कि टफ है, उसके हिसाब से आप चैप्टर की ड्यूरेशन डिसाइन कर सकते हो कि भाई मेरे को इतने इतने चैप्टर्स निपटाने हैं इस हफ्ते या इस दिन। इस तरीके से आप टाइम टेबल बना सकते हैं। अब टाइम टेबल आपने मंडे टू फ्राइडे का बना लिया, हो सकता है कि बीच में यार कुछ हो गया, नहीं कर पाए कुछ, तो जो इसे बोलते हैं बैकलॉग, यानी कि छूट गया जो चीज़, तो उसके लिए आपके पास सैटरडे और संडे रहेंगे, ठीक है। तो सैटरडे और संडे को हमें क्या करना है, हम बैकलॉग्स निपटाएंगे, हम लोग रिवीजन करेंगे, जो हमने पांच दिन पिछला पढ़ा है उसका हम रिवाइज भी करेंगे ताकि जो पढ़ा है वो दिमाग में बैठ जाए, ठीक है, क्योंकि एक बार पढ़ने से नहीं बैठता है, ध्यान रखिएगा। तो ये वाला हमें वीकली रिवीजन जरूर करना है, उसके लिए हम सैटरडे संडे को फ्री रखेंगे अपने। तो सैटरडे संडे को हमने रिवाइज कर लिया। इसके बाद हम शॉर्ट नोट्स बनाएंगे, साथ ही साथ रिवीजन के साथ साथ आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, ध्यान रखिएगा। इसीलिए ही रिवीजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने बहुत सारा पढ़ा, इसका क्रक्स यानी कि बहुत जो चीज़ें आपको पहले से पता है, जैसे दो और दो चार होता है ये आपको पता है, लेकिन पाँच और सात आपका बारह होता है शायद ये आपको नहीं पता होगा। तो आपने सिर्फ इसी का नोट्स बनाना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, बहुत बड़ी चीज़ को शॉर्ट में अगर आप लिख देते हो, दो लाइन के अंदर भी समझ में आ जाता है कि दो लाइन पढ़ के मेरे को ये पूरा पैराग्राफ समझ में आ रहा है, तो आप उसको भी लिख सकते हो। इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज लिख सकते हो, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लिख सकते हो, है ना। उसके नीचे एक एक एग्जाम्पल्स आपने क्वेश्चंस के लिख दिए कि हाँ यार ये वाले फॉर्मूला पे ये क्वेश्चन बनता है, ये वाले कॉन्सेप्ट पे ये वाला क्वेश्चन बनता है, इस तरीके से। ये शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बाद में रिवीजन करने में बड़ा आसानी देते हैं, ठीक है। तो आपने ये बच्चे करना है, सबसे पहले ये तीन महीने का आपको शेड्यूल बनाना है पूरा का पूरा, और वीकली शेड्यूल बनाना है आपको, ध्यान रखिएगा, ताकि आपके बैकलॉग बनते हैं तो हम सैटरडे संडे को हम उसको निपटा सकें।
अब इसके बाद आपको बच्चों जो अगले दो फैक्टर है रिवीजन और प्रैक्टिस, ठीक है। तो रिवीजन और प्रैक्टिस आपकी साथ साथ चलेगी, चैप्टर वाइज आपको रिवाइज करना है, चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी है। यानी कि मान लीजिए कि आपके टोटल मान के चलते हैं दस चैप्टर है, अब कितने भी हो सकते हैं, तो आपने दस चैप्टरों को कैसे करना है कि भैया पहले पहला चैप्टर मैंने रिवाइज किया, फिर पहले चैप्टर के मैंने एमसीक्यूज को प्रैक्टिस किया, समझ गए। तो मैंने को रिवीजन करना है और प्रैक्टिस करना है। रिवीजन में शॉर्ट नोट से करूंगा, प्रैक्टिस में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मुझे जहां से भी मिल जाए मैं वहां से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को सॉल्व कर लूंगा। समझ में आ रही बात की नहीं? ठीक है, ध्यान रखिएगा ये आपको प्रैक्टिस जो है वो चैप्टर वाइज करनी है, एक एक चैप्टर करके करनी है आपको, ताकि आपको चीजें बेटर तरीके से समझ में आए और एक टाइम पे एक ही जगह पे फोकस हो। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि पहले चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी है, फिर तीन तीन चैप्टर का पेयर बनाना है, फिर पांच पांच चैप्टर का पेयर बना के करना है आपको, टेस्ट देना है, मतलब कि प्रैक्टिस करनी है आपको। समझ रहे हो मेरी बात? ऐसे प्रैक्टिस का वो बनाना है आपको स्लॉट्स। तो ये प्रैक्टिस का जो स्लॉट्स होना चाहिए ये अगले दो महीने के लिए होना चाहिए, ठीक है। ये अगले दो मंथ में आपको ये प्रैक्टिस और रिवीजन दोनों निपटाना है। तो हमारे तीन महीने हो गए, तीन महीने में हमें सिलेबस कवर करना है, दो महीने हमें प्रैक्टिस और रिवीजन को देने हैं। अब बचा हमारे पास एक महीना। इस एक महीने में हमें क्या करना है बच्चों, इस एक महीने में हमें सिर्फ एक ही चीज करनी है, वो है मॉक टेस्ट देना। लास्ट का जो एक मंथ बचेगा इसमें हमें सिर्फ मॉक टेस्ट देना है। अब ये मॉक टेस्ट दे के हमें करना क्या है और किस तरीके से देना है। मॉक टेस्ट मतलब कि एक आपका आ, वो वैसा टेस्ट जैसा कि आपका पेपर में आता है, है ना, किस तरीके से पेपर बन के आएगा उस हिसाब से आपको मॉक टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगी, ठीक है। ऑनलाइन आप किसी की भी परचेज कर सकते हैं, आप अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन से परचेज कर सकते हैं अगर आपके पास कोई भी एक अच्छी मॉक टेस्ट सीरीज नहीं है। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की मॉक टेस्ट सीरीज अगर आप परचेज करते हैं तो आपको फायदा क्या मिलने वाला है? फायदा बच्चों ये मिलने वाला है कि आपको एनटीए यानी कि जो आपका टेस्ट कंडक्ट करवाती है एजेंसी, है ना, एनटीए जो आपका नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है जो आपका टेस्ट कंडक्ट कराती है, वही उसी के इंटरफेस आपको मिलने वाला है यहाँ पे, है ना, उसी इंटरफेस पे आपको देखने को मिलेगा कि हाँ ऐसा ही दिखेगा आपको वहां पर भी। तो ये आपको एक फायदा मिल जाता है। तो अब यहां पर अगर मैं बात करता हूं बच्चों तो इसको टेस्ट देना कैसे है? मान लीजिए आपने टेस्ट दिया, अब टेस्ट देने के बाद क्या करना है, तो आपको उसका विश्लेषण करना है, आपको एनालिसिस करना है। एनालिसिस में क्या-क्या करना है वो समझो। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला। आपने पढ़ लिया, आपने रिवाइज कर लिया, आपने प्रैक्टिस कर ली, लेकिन ये वाला छोड़ दिया पार्ट तो नहीं निकलेगा पेपर आपका। ये बात समझ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिटेल में डिस्कस करूंगा इसको मैं। आपने एनालिसिस करना है टेस्ट देने के बाद। एनालिसिस क्या-क्या करना है बच्चों, सबसे पहली बात तो ये एनालिसिस करनी है कि कौन सी, किस प्रकार के क्वेश्चंस आपने या किस चैप्टर से क्वेश्चन आपने उड़ा दिए, उड़ा दिए छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं। अब ऐसे क्वेश्चंस को देखना है जो बने तो सही लेकिन थोड़ा टाइम लग गया। अब आपको विश्लेषण क्या करना है भैया, ये जिनमें मेरे को टाइम लगा, जिन क्वेश्चन को मेरे को टाइम लगा, ठीक है, बने तो लेकिन टाइम लगा, उनको इंप्रूव करना है, उन पर सुधार करना है। यानी कि आपको देखना है कि मैं इसमें टाइम कैसे बचा सकता था, इस बारे में विचार करना है आपको, ठीक है। उसके लिए फॉर्मूला हो सकता है, किसी फैकल्टी का गाइडेंस हो सकता है, है ना, आ, ये सब आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं सुधार के लिए। और अब आपको कौन से क्वेश्चन को देखना है, उन क्वेश्चन को देखना है जिसमें एक तो उसको देखना है जिसमें टाइम लगा और एक जो बने ही नहीं, ठीक है, एक देखना है जो बने ही नहीं, हिले ही नहीं आपसे, बने ही नहीं, तो उनको वापस लगा के देखना है कि अब बन रहे हैं क्या मुझसे। वो टेस्ट हो सकता है टेस्ट में एकदम मेंटल प्रेशर हो तो शायद क्लिक नहीं हो, अब बन रहे हैं क्या? अगर अब बन रहे हैं तो अच्छी बात है, देखो कि क्या वो जल्दी बन पा रहे हैं क्या आपसे, जल्दी बन पा रहे हैं तो और अच्छी बात है। लेकिन अगर वो बन ही नहीं रहे हैं तो अब उसके कॉन्सेप्ट के, उसका देखो सॉल्यूशन होगा वहां पे, उसका कॉन्सेप्ट देखो क्या आपने वो कॉन्सेप्ट पढ़ा था नहीं पढ़ा था, अब उसको अपने शॉर्ट नोट्स जो आपने बनाए थे उसके अंदर ऐड करो, तो अगली बार जब रिवाइज करोगे तो आपको वो शॉर्ट नोट्स रिवाइज करने हैं, है ना, तो वो भी रिवीजन हो जाएगा, एक और कॉन्सेप्ट जुड़ जाएगा नया उसके अंदर। तो हो सकता है कि आपने वो कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा हो, नया कॉन्सेप्ट आपको यहां पर देखने को मिल सकता है। इस कॉन्सेप्ट को ऐड करो, इंप्रूव करो, सुधार करो, फिर वापस से एक बार रिवीजन करो बच्चों, पूरा का पूरा जो आपने शॉर्ट नोट्स बनाए सिर्फ उन्हीं से ही रिवीजन करना है, फिर से अगला टेस्ट दो। और ये साइकिल जैसे जैसे आप जितनी ज्यादा बार इस साइकिल को घुमाओगे ना बच्चों, उतना ही मतलब आप बोल सकते हो कि अपने ड्रीम कॉलेज तक पहुंचने के एकदम करीब करीब जाते जाओगे। जितनी ज्यादा बार इस साइकिल को आपने कंप्लीट किया है बच्चों, जितनी ज्यादा बार इस साइकिल को आपने कंप्लीट किया है एकदम ईमानदारी से, उतना ही करीब पहुंच जाओगे आप अपनी 2000 CUET 2024 की तैयारी में, ठीक है, उतने ही नजदीक पहुंच जाओगे आप अपनी सीट को कंफर्म करने के लिए। समझ रहे हो मेरी बात? अब आप बोलोगे कि सर ये पूरा का पूरा जो है टाइम टेबल हो गया, किस तरीके से करें, क्या करें, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा, कौन सा चैप्टर कैसे दें, कौन कहाँ से हमें मटेरियल मिलेगा, कहाँ से हमें पढ़ाई मिलेगी, कहाँ से हमें मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे। अगर आप ये सब कुछ खुद नहीं कर सकते हो तो बच्चों आप अड्डा 24/7 के कोर्सेज के साथ ज्वाइन कर सकते हो। और अभी आप लोगों के लिए बच्चों 20 नवंबर से आपका बैच चालू होने वाला है वरदान, ठीक है, आप चाहो तो उसके अंदर एनरोल कर सकते हो। अगर इंग्लिश मीडियम के हो तो इंग्लिश मीडियम के भी बैचेस आपके दिखेंगे, ठीक है, किस तरीके से आप परचेज कर सकते हो, चलिए मैं, मैं आपको वो भी दिखा देता हूं, ठीक है, ताकि आप जो है बिल्कुल परेशान ना हो। उसके लिए आपको अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, या तो आप उसकी वेबसाइट पे भी आ सकते हैं अड्डा twenty four seven dot com पे। अब जैसे यहां पर आएंगे तो ऑल कोर्सेस आपको दिखाई देंगे बच्चों। ऑल कोर्सेस के अंदर आपके पास government job, state, AE, JEE, GATE, फिर अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम लिखा होगा, इस पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे तो CUET दिखाई देगा। यहां पर इंग्लिश मीडियम के कोर्सेज हैं। CUET Hindi medium पे आप आएंगे तो ये हिंदी मीडियम के कोर्सेज दिखाई देंगे, इन हिंदी लिखा होगा सब में। CUET Hindi medium अगर आप साइंस के बच्चे हैं तो साइंस पे क्लिक करेंगे, है ना, आर्ट्स के हैं तो आर्ट्स पे, और अगर केवल general test और हिंदी मतलब आप लैंग्वेज लेना चाहते हैं तो सिर्फ उस पर टिक करेंगे।
तो यहाँ पर मैं आता हूँ साइंस में, तो ये आपको वरदान बैच दिखाई देगा, ये पर्पल कलर से आपको इस पर क्लिक कर देना है बच्चों। यहाँ पर आपके पास एक कूपन कोड पहले से ही अप्लाइड होगा, अगर उसको हटाते हैं तो थ्री ट्रिपल नाइन जो है बच्चों ये बैच है आपका, बहुत ही प्यारा सा बैच है। लेकिन आप चाहते हो थ्री ट्रिपल नाइन से सर थोड़ा सा कम में मिल जाए तो बहुत अच्छा, तो यहाँ पर बच्चों आप एक कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो जिसका नाम है वाई सेवन सिक्स सेवन। जैसे ही आप इसको अप्लाई कर दोगे तो देखिए डबल थ्री वन नाइन के अंदर आपको ये जो है कोर्स मिलने वाला है, ठीक है। कौन सा हमने कूपन कोड अप्लाई किया है यहाँ पे, वाई सेवन सिक्स सेवन, ठीक है। इसको जैसे ही आप अप्लाई करते हो तो आपके पास ये कोर्स का प्राइस जो है वो सिर्फ इतना रह जाता है। अगर आप इसको ऐप से परचेज करते हो तो आपका इससे भी थोड़ा सा कम हो जाता है, लाइक ये थर्टी टू हंड्रेड समथिंग हो जाता है, ठीक है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है बच्चों, आपको जल्द से जल्द एनरोल कर लेना है, क्योंकि ये जो बैच है ये 20 तारीख से आपका स्टार्ट होने वाला है। और अगर आप चाहते हो कि इसके रिगार्डिंग कोई और डिटेल्स मिल जाए, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरीके से ऐप से करना है, तो आप मुझे मेल भी कर सकते हैं बच्चों, Mahendra dot Keshwani at the rate Adda twenty four seven dot com, ठीक है। इस पर आप मुझे मेल कर सकते हैं। साथ ही साथ बच्चों आपको एक गूगल फॉर्म मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। आप उस गूगल फॉर्म को फिलअप करके भी अपने फेवरेट फैकल्टीज से डिस्कशन कर सकते हैं कि किस तरीके से उनको आपको आगे बढ़ना है, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें यार बच्चों आपको एक ही जगह पे अवेलेबल हो जाएंगी। देर मत कीजिए, छः महीने बचे हैं, एकदम धांसू स्ट्रेटेजी बताई है, इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करो, कैसे भी करो, हम मुझे फर्क नहीं पड़ता है, फर्क आपको पड़ेगा अगर आपने इसको अभी से ही इंप्लीमेंट नहीं किया। 20 नवंबर से हम तैयार हैं बच्चों आपकी सक्सेस के लिए। अगर आप तैयार हो फटाफट से एनरोल कर लो, देर बिल्कुल मत करो, ठीक है। तो मैं महेंद्र आपका मैथ्स गुरु बच्चों, मिलता हूं आपसे अगले इसी तरह के शानदार वीडियो के साथ। Thank you so much, take care and bye bye.